आखिर के कुछ दिन ही बचे हैं, पूरा साल खत्म हो गया। धीरे धीरे करके पढ़ते पढ़ते मैं यहाँ तक आ पहुंचा हूं और अब 10 दिन में मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि लास्ट के 10 दिन में कैसे बिताऊं, किस तरह से मैं पढ़ाई करूं कि मेरा जो बोर्ड एग्जाम है बहुत अच्छा जाए और मैं अपने कॉलेज का टॉपर बन जाऊं। ऐसा विचार बहुत सारे बच्चों के मन में आ रहा है। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो सोच रहे होंगे यार मेरा कुछ पढ़ के ही नहीं हुआ, कोई तो ऐसा आइडिया या ट्रिक मिल जाए, जादू मंत्र मिल जाए जिससे मैं ऑन एवरेज फिफ्टी परसेंट का यार सिर्फ ग्रुपिंग क्लियर करने इतना हो जाए। कुछ तो ऐसे ही बच्चे होंगे यार मैं पास होऊंगा कि नहीं, कुछ तो हो जाए, मैं पास सिर्फ हो जाऊं, मुझे सिर्फ पास होना, फेल नहीं होना। तो आखिर में जो अलग अलग टाइप के बच्चे हैं सबका फिलहाल ये मेंटेलिटी हो चुका है। और जैसे जैसे बोर्ड एग्जाम नजदीक आ रही है तो बच्चे जो है डरे हुए हैं, हेल्पलाइन पर कॉल वगैरह आ रहा है तो वो सुन के हो रहा है। अभी एक बच्चे ने कॉल किया था, उसने बताया कि हाँ सर मुझे डर लग रहा है। मतलब क्यों डर रहा है, तुझे पढ़ के नहीं हुआ है, तूने साल भर पढ़ा है? हाँ सर मैंने पढ़ा है, लेकिन पता नहीं मुझे क्यों डर लग रहा है, आखिरी के दस दिन है और समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। मैंने बोला भाई तूने वन शॉट लेक्चर देखा कि नहीं देखा? मैं चैनल पर बहुत मेहनत से हम वन शॉट लेक्चर ले रहे हैं, एक एक चैप्टर टाइम टेबल बना के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायोलॉजी के रिवाइज कर। तो उसका कहना था सर मैं वो देख रहा हूँ और मेरा रिवीजन दो दो बार हो चुका है, मेरा एक बार मेन पढ़ के हुआ है, रिवीजन भी हुआ है और सब हो चुका है। बोला तो फिर क्यों डर रहा है? मेरा पेपर में अच्छा जाएगा कि नहीं, कुछ छूट जाएगा, पेपर टफ होगा, इजी जाएगा, उस चीज को लेके मैं डर रहा हूँ कि जो क्वेश्चंस आएंगे वो मुझसे सही तरीके से सॉल्व होंगे कि नहीं। तो मैंने बोला यार तो फिर ऐसा तो बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा, तो चलो फिर इसी चीज पर आज का जो वीडियो है कि डिस्कस करते हैं कि जो आखिरी के दस दिन है उसमें कैसे करें। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी से अपनी इंग्लिश की एग्जाम चालू होगी, फिर हिंदी मराठी है, फिर physics chemistry math biology account OC eco SP और psychology sociology philosophy history geography. जिन बच्चों का आर्ट्स कॉमर्स साइंस जो भी है वो सब ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी के बाद है। आखिर के दस दिनों में किस तरह की प्लानिंग होनी चाहिए इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। बच्चों आपको मालूम है कि आप पूरे लास्ट वन ईयर से पढ़ रहे हो, बट बहुत सारे बच्चों को ऐसे लगता है कि सर मैंने एक्चुअल पढ़ाई ना जनवरी से चालू की, मैंने एक्चुअल पढ़ाई दिसंबर से चालू की, उसके पहले तो मेरा क्या चल रहा था मुझे ही पता नहीं था। मैं सिर्फ कॉलेज जाता था, कोचिंग में जाता था, घर आता था, थोड़ा कुछ होमवर्क किया तो किया, खाना खा के सो जाता था, फिर सुबह कोचिंग जाता था, दोपहर में कॉलेज जाता था। साल भर तो मेरा ऐसे ही बीता सर। एक्चुअल में दिसंबर जनवरी फरवरी में बहुत सारे बच्चों ने खुद बैठ के सेल्फ स्टडी करके पढ़ाई की, ओके। और ये सारी चीजें स्ट्रेटेजी मैंने दिसंबर में बताया था कि एक महीने के अंदर कैसे भी आप एक बार रिवीजन करो। अच्छा, बच्चों को दिसंबर में ये लग रहा था कि यार मेरा कुछ पढ़ के नहीं हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब आप कॉलेज जाते हो, कोचिंग जाते हो, जब टीचर्स आपको पढ़ाते हैं तो आपको वो चीजों से रूबरू कराते हैं कि भाई ये चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर ये फॉर्मूलेज है, ये डेरिवेशन है, ये टॉपिक है, ये कंसेप्ट है, इसका मतलब ये होता है। तो कहीं ना कहीं साल भर आपने चीजें पढ़ी हैं, बट उससे एक तरह से कलेक्टिव मेथड से रिवीजन करना बहुत जरूरी होता है, जो आपने दिसंबर और जनवरी में किया होगा।
फिर भी आपको अगर ऐसा लग रहा है कि मेरा अच्छे से होगा नहीं होगा, या बहुत से बच्चे ओवर कॉन्फिडेंट हो गए होंगे कि भाई मेरा तो सब पढ़ के हो गया, अब दस दिन में आराम करता हूँ, ऐसा बिल्कुल मत करना। अगर आपने एक भी दिन का गैप ले लिया पढ़ाई से या रिवीजन से, आपकी वाट लग जाएगी जी। अगर आपका सब कुछ पढ़ के हो गया है तो फिर भी आपको फाइनली कुछ ना कुछ रिवीजन के फॉर्म में करना है। क्या करना मैं अभी बताऊंगा। और अगर आपका रिवीजन एक बार हुआ है तो दूसरी बार जरूर करना है। वन शॉट रिवीजन देखिए, हमने जो मैथ्स के वन शॉट रिवीजन बनाए हैं, केमिस्ट्री के सोबिन सर, मुकेश सर ने फिजिक्स से, इस तरह से इंग्लिश और हिंदी के मेरे महा रिवीजन लेक्चर्स आपको रिकॉर्डेड मिल जाएंगे। आप डालिए चैनल पर, यूट्यूब पर जाकर हिंदी महा रिवीजन, इंग्लिश महा रिवीजन, मेरे वीडियो आएगा उसको देख के कीजिए, सारे सब्जेक्ट तैयार कीजिए। ओके, अब अगर आपने सब कर लिया है, मेरा दो तीन दिन में वन शॉट का पूरा सिलेबस खत्म हो रहा है, तो आपको आखिरी हफ्ते में आठ दस दिन में क्या करना चाहिए। देखो बच्चों, अब एक्चुअल में हम चैप्टर वाइज तैयारी करते हैं कि मैंने समझो एक मैथ्स का चैप्टर किया डिफरेंशिएशन, फिर लॉजिक किया, फिर अपने, तो हमें चैप्टर वाइज कोई क्वेश्चन आता तो हमें पहले से माइंड सेट होता है, हाँ ये क्वेश्चन डिफरेंशिएशन का है, मुझे पहले से ही पता है, इसमें डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले लगाना है तो मैं कर लूंगा। बट जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो रैंडम क्वेश्चन आता है, पूरे टेक्स्ट बुक से कहीं से भी किसी भी चैप्टर से वो क्वेश्चन आ सकता है। तो ऐसे में जब आप एग्जाम देने बैठते हो, एग्जाम में सबसे पहला आपका प्रोसेस ये होता है कि सिलेक्शन, कि आप क्वेश्चन को सेलेक्ट करोगे। कि जैसे कि मैं बोल दूं कि ट्वेल्व में से सिर्फ आठ क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, तो आपका सबसे पहले सिलेक्शन होना चाहिए कि मैं कौन से आठ क्वेश्चन अटेम्प्ट करूंगा, इस तरह से। ओके, बारह क्वेश्चन है, दो मार्क के, तीन मार्क के, चार मार्क के आठ क्वेश्चन होते हैं, इसमें पांच करना होता है। तो वो सिलेक्शन करने में आपका ऑन the spot decision होना चाहिए। अब कौन से क्वेश्चन को सेलेक्ट करना है। देखो यहाँ पर जो बच्चे पूरा पढ़ चुके हैं सिलेबस, कोई चैप्टर ऑप्शन में एक या दो छोड़े भी हो सकते हैं, वैसे बच्चों के लिए ये सिलेक्शन बहुत मायने करता है। लेकिन जिन बच्चों ने तीन चार चैप्टर ऑप्शन में छोड़ रखा है किसी न किसी टीचर के कहने पे, उनके लिए ये सिलेक्शन मेथड काम नहीं आएगा। क्यों? जिन बच्चों ने चार क्वेश्चन, चार चैप्टर या तीन चैप्टर छोड़ रखा है, इसमें से ऑलरेडी तीन चार क्वेश्चन उसको आ ही नहीं रहे होंगे, क्योंकि उस चैप्टर को उसने पढ़ा ही नहीं है। समझो ये चारों क्वेश्चन वो है, तो ये चार क्वेश्चन उनको आ ही नहीं रहे हैं क्योंकि उन्होंने ये चैप्टर पढ़े ही नहीं है, चार चैप्टर ऑप्शन में छाड़े थे, छोड़े थे। अब बारह क्वेश्चन में से आठ क्वेश्चन करने थे और उसको ये आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसको मजबूरी में ये आठ क्वेश्चन करने ही है। अब ये आठ क्वेश्चन लेंथी वाले क्वेश्चन होंगे, प्रूफ वाले क्वेश्चन होंगे, डेरिवेशन वाले क्वेश्चन होंगे, या न्यूमेरिकल होगा, या कोई छोटा सोल्यूशन वाला होगा, लेंथी सोल्यूशन होगा, कंफ्यूजिंग होगा, कुछ भी है, उसके पास सिलेक्शन का चांस नहीं है। भाई तुमने बारह में से आठ करना था, ऑलरेडी चार क्वेश्चन तुमको नहीं आ रहा जो चैप्टर आपने छोड़े थे, तो उनके पास कोई सिलेक्शन का ऑप्शन नहीं। लेकिन जिसने सारा सिलेबस पढ़ा है उसके लिए सिलेक्शन का ऑप्शन होता है, उसको बारह के बारह क्वेश्चन आ रहे हैं क्योंकि उसने पूरा सिलेबस पढ़ा है। तो ऐसे में आप क्या करोगे, इन बारह क्वेश्चन में से आप सिलेक्ट करोगे क्राइटेरिया कि वो कौन सा क्वेश्चन है जिसको सॉल्व करने में कम टाइम लगेगा। पहला criteria, time should be less, जिसको सॉल्व करने में टाइम कम लगेगा। दूसरा, जो कम से कम और एक्यूरेट स्टेप में सही आंसर देगा। ओके। तीसरा, जो लेंथी नहीं होना चाहिए, जैसे मैट्राइसेस का इन्वर्जन मेथड या ट्रांसफॉर्मेशन मेथड, ये बहुत लेंथी होता है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो बच्चे करके तो जाते हैं प्रैक्टिस, बट वहां पर गलती करके आते हैं, क्योंकि एक भी एक भी नंबर मिस्टेक हो गया मैट्रिक्स का तो पूरा का पूरा रॉन्ग हो जाएगा। तो ये सारे क्राइटेरियाज को ध्यान में रखकर आप 12 के 12 क्वेश्चन आपको आ रहे हैं तो उसमें से आप सिलेक्ट करोगे कि कौन से क्वेश्चन जो है आप करने वाले हैं और कौन से क्वेश्चन जो है आप ऑप्शन में डालोगे। समझ में आ रहा है? यहाँ पर आपके पास मजबूरी नहीं होनी चाहिए कि मैंने चार चैप्टर छोड़ रखा था तो सिर्फ आठ ही क्वेश्चन आ रहे हैं। पहली तो ये बात है कि आपको सिलेक्शन करना होगा एग्जाम में, ये सिलेक्शन मेथड बहुत जरूरी है। दूसरा दूसरा होगा कि आपको रिकॉल करना होगा बच्चों, एग्जाम में जब आप बैठोगे तो जो भी आपने क्वेश्चन सेलेक्ट कर लिए उसके कंसेप्ट को और उसके फॉर्मूलेस को आपको रिकॉल करना होगा कि भाई जैसे ये पहला क्वेश्चन है ये मैं करने जा रहा हूँ, ओके, ये लॉजिक का क्वेश्चन है और ये कन्वर्स इनवर्स कंट्रा पॉजिटिव का क्वेश्चन है अगर, तो आपको ये रिकॉल करना पड़ेगा कि कन्वर्स जैसे पी then Q होता है तो इसका कन्वर्स क्या होता है, इसका इनवर्स क्या होता है और इसका कंट्रा पॉजिटिव क्या होता है। वो सारी चीजें आप रिकॉल करोगे उस फॉर्मूले को, उस टेक्निक को, और वो यहाँ पर अप्लाई करोगे। अचानक से आप तीसरे क्वेश्चन पे आए और तीसरा question pair of straight line का क्वेश्चन है और फिर आप पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के उस फॉर्मूले को या उस मेथड को रिकॉल करोगे तो क्या होगा, अचानक आपका माइंड स्विच होगा। कभी लॉजिक पे चल रहा था, कभी पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, कभी वेक्टर में घुसेगा, कभी ट्रिगो में घुसेगा, कभी डिफरेंशिएशन आएगा, कभी इंटीग्रेशन आएगा। तो यहां पर आपको फटाफट जैसे पेजेस स्विच होते हैं ना, माइंड में कंसेप्ट फटाफट स्विच करने होंगे और वहीं पर आप फंस जाओगे। तो आपने अगर चैप्टर वाइज स्टडी की है तो अब आपको क्या करना चाहिए, इन सारी चीजों को ओवरकम करने के लिए आपको अब आखिर के दिनों में पेपर सॉल्विंग पे ध्यान देना। अगर आप चाहते हो कि आपका पेपर ना छूटे, आप चाहते हो कि आप पूरा का पूरा पेपर तीन घंटे का है तो ढाई से पौने तीन घंटे में कंप्लीट करें, तो पेपर सॉल्विंग करो। आप 2023 में दो पेपर हैं, मार्च और जुलाई, मैथ्स का मैंने ऑलरेडी दोनों कराया हुआ है 2023 का। वैसे 2022 के पेपर हैं, ओके, ये फिजिक्स केमिस्ट्री भी मुकेश सर सोविन सर ने कराया हुआ है, ओके। तो इन पेपर्स में से कोई दो पेपर का टारगेट रखो कि आपको दो पेपर सॉल्व करना है, खुद से देखना है, या कोई और जो ऐसा पेपर जो आपने पहले नहीं सॉल्व किया वो रैंडम पेपर ले लो, न्यू सिलेबस के ऊपर बेस्ड, न्यू पैटर्न के ऊपर बेस्ड, 2021 का ले सकते हो, उसको लेके बैठ जाओ और तीन घंटे का टाइमर लगाओ और देखो कि आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। तीन घंटे का पेपर आप करते रहोगे, फिर आपको समझ में आएगा कि मेरा पूरा ही नहीं हो रहा है, मुझे साढ़े तीन चार घंटे लग रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं आपकी स्पीड कम है।
तो ये पेपर सॉल्व करेंगे टाइमर लगा के, तो आप बिना देखे आपको पता चलेगा कि आपका कहीं ना कहीं स्पीड कम है, तो आपको स्पीड बढ़ानी है, ठीक है। दूसरा, आपको समझ में आएगा कि इस तरह से जो क्वेश्चन है उनका सिलेक्शन करने के बाद क्या आप उन क्वेश्चन के कंसेप्ट को रिकॉल कर पा रहे हो या क्या दिक्कतें आ रही है। तो जो भी आपको एक्चुअल Board Exam में बैठने के बाद तकलीफें आने वाली है वो आप घर पे ही तकलीफों को पेपर सॉल्विंग करते समय फेस करोगे। तो जो चीजें पेपर एक्चुअल Board Exam में आपको गलतियां होने वाली है वो पहले ही हो जाएगी। कभी-कभी क्या होता है कि Board Exam होने के बाद हमको समझ में आता है अरे यार काश ये चीज मुझे पहले पता होती ना तो मैं वो गलती नहीं करता, लेकिन Board Exam खत्म हो गया होता है वो सब्जेक्ट का, फिर बाद में क्या होगा पता करके, समझ में आ रहा है। तो वही चीजें अगर आप कोई पेपर एक या दो सॉल्व करते हो तो आपको पता चलती है कि भाई यहाँ पर मेरी कमजोरी है, ये मेरा वीक पॉइंट है, यहाँ पर मैं भूल पा रहा हूँ, यहाँ पर जो है रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, फॉर्मूले याद नहीं हो रहे हैं, यहाँ पर मेरी स्पीड कम हो रही है। तो उस चीज को आपके पास ये टाइम है दस दिन का जिसमें आप ओवरकम कर सकते हो, उस गलती को सुधार सकते हो। Board Exam के पहले जितनी गलतियां हैं वो पहले पहचानो तो सही कि आपकी गलती क्यों है, क्या गलती है, आपके मार्क्स कहाँ घट रहे हैं, समझ में आ रहा है, आपके मार्क्स कम क्यों आ रहे हैं, आपको जो एग्जामिनर है वो कम मार्क्स कौन से क्वेश्चंस में दे रहे हैं, कौन सा आपका वीकनेस है, उसको पहचानोगे कैसे? जब खुद आप बैठोगे एग्जाम दोगे और खुद का पेपर या तो अपने फ्रेंड से चेक कराओ और उसका पेपर आप चेक करो, अगर कोई फ्रेंड नहीं है तो आप खुद ही चेक करो, आप किसी एक फ्रेंड के साथ पेयर कर लो कि भाई हम दोनों मिलके एक स्ट्रेटेजी बनाते हैं, एक तरह से करते हैं, रिवीजन करेंगे। समझो आज फिजिक्स हमने डिसाइड किया तो सुबह से शाम तक फिजिक्स को रिवाइज करेंगे पूरा फिजिक्स, और शाम को तीन घंटे का टाइमर लगाएंगे सात से दस, और सात से दस में हम फिजिक्स का पेपर सॉल्व करेंगे तीन घंटे में। फिर दोनों फ्रेंड जो है आप लोग सुबह से पूरा फिजिक्स कर लो, जैसे कि Board Exam देने वाले शाम को Board Exam है, इस तरह से, समझ में आ रहा है। एक दिन पूरा फिजिक्स ही करो, चाहिए तो फिजिक्स तो दो दिन ले लो, पर टाइम बहुत कम बचा है, एक दिन में पूरा सुबह से शाम तक फिजिक्स करो। ऑलरेडी आपने दो बार रिवीजन कर लिया होगा। एज पर मेरे जो स्टूडेंट है, मैंने जितनी स्ट्रेटेजी बताई है दिसंबर की हो या जनवरी की, उसमें एक तो मेजर रिवीजन था, एक माइक्रो रिवीजन था जो हो चुका है। अब आप ऐसी स्ट्रेटेजी फॉलो करो, मेरा दो दिन में लेक्चर खत्म हो जाएगा वन शॉट भी, ठीक है। तो सुबह से लेके शाम के छह बजे तक आप पूरा फिजिक्स रिवाइज कर रहे हो, ब्रेक ले लेके खाना पीना खा के, सात से दस का टाइमर लगा के फिजिक्स सॉल्व कर रहे हो, दोनों जन करो। और उसके बाद क्या करोगे, पेपर होने के बाद पेपर एक्सचेंज कर दो, उसका पेपर आप ले लो, अपना पेपर उसको दो, और आधे घंटे निकाल के पेपर चेक करो, देखो उसने क्या क्या गलती की है आपके दोस्त ने, ढूंढ ढूंढ के लाल पेन से चेक करो और उसको पूरा मार्क करके उधर रिमार्क दो कि तूने इधर ये छोड़ा वो छोड़ा। आपको समझ में आएगा कि आपकी दोस्त क्या क्या गलती कर रहा है आपका दोस्त, तो वो गलती आप खुद नहीं करोगे। जब हम पेपर चेक करते हैं तो हमें दूसरे की गलती दिखती, याद रखना कभी भी हमें अपनी गलती नहीं दिखती है, जैसे मैं कोई डिजाइन भी बनाता हूँ ना, बैनर्स वगैरह इस तरह से, तो उसमें स्पेलिंग मिस्टेक या कुछ करेक्शन मुझे नहीं दिखता, मेरी गलती मैंने क्रिएट किया, पर मैं दूसरों को करेक्शन के लिए दूंगा तो वो बताते हैं सर आपने यहाँ गलत किया। वैसे ही दूसरे की कुछ गलतियों को मुझे तुरंत दिखती है बट उसको खुद को नहीं दिखेगा, इसलिए पेपर चेक करना भी जरूरी है। तो जैसे ही आप पेपर एक्सचेंज करोगे, आप उसका पेपर चेक करोगे, वो आपका पेपर चेक करेगा, वो आपकी गलतियां निकालेगा, आप उसकी गलतियां निकालोगे, फिर आप क्या करोगे, एक दूसरे को अपना पेपर दिखाओगे कि भाई तूने देख इधर इधर ये मिस्टेक किया है, तूने यहाँ पर ये प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं लिखा है, तूने यहाँ मल्टीप्लीकेशन रॉन्ग किया है, तूने यहाँ फॉर्मूला या रीजन नहीं लिखा है। तो ये आप उसको बताओगे, वो आपको बताएगा, जिससे क्या होगा कि आप दोनों एक दूसरे को इम्प्रूव कर रहे हो। तो समझो एक दिन में आपने फिजिक्स या फिर ऐसे केमिस्ट्री करो, एक दिन एक से मैथ्स करो, बायोलॉजी करो, हिंदी करो, इंग्लिश करो, IT करो, ओके, आपके छः सात सब्जेक्ट जो भी हैं वो दस दिन के अंदर डिसाइड करो, एक दिन में एक सब्जेक्ट करने की कोशिश करो और कर डालो। बस ये स्ट्रेटेजी फॉलो करो, ये बहुत जबरदस्त है। अब आखिर में और कुछ पूरा पढ़ने मत जाओ, जो चैप्टर आपने छोड़ रखे उसको करने मत जाओ, उसके छोटे छोटे एक दो मार्क के क्वेश्चन कर सकते हो, है ना। बोर्ड का जो क्वेश्चन बैंक मैंने दिया था पिछले दो तीन दिन पहले, वहां से कर सकते हो। ट्वेंटी वन वगैरह आपके पास होगा, वहां से कर सकते हो। वरदान की बुक होगी, वहां से वन या टू मार्क के क्वेश्चन कर सकते हो, जो चैप्टर आपने छोड़ रखे हैं उसके। फॉर्मूला बुक मैंने मैथ्स का दिया हुआ, उसको अच्छे से रिवाइज करो, फॉर्मूला बुक बार बार देखते रहो, फॉर्मूलेज भूल गए तो सब भूल जाओगे, ठीक है। तो बस ये स्ट्रेटेजी फॉलो करो यार, बहुत लंबा मुझे सेशन नहीं लेना है, आपको बस ये बताना है कि लास्ट के दस दिन में ये करोगे तो ये आपको रोक नहीं सकता। फॉलो करो इसको और ऐसा करो। और वन शॉट रिवीजन हमारे चैप्टर पे खत्म होने आया है, आखिर के दो तीन चैप्टर बचे हैं जो ये मंडे ट्यूसडे तक खत्म हो जाएगा, ठीक है। चैनल पे पूरा रिवीजन ऑलरेडी मैंने करा दिया और आपने कर भी लिया होगा, तो मंडे ट्यूसडे से जो मैंने बताया वो फॉलो करो, सब वाइंड अप करके, ओके। चलो ठीक है, चैनल पर जो बच्चे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों में ज्यादा शेयर जरूर करना। आपका दोस्त डर रहा है फेल हो जाऊंगा, मार्क्स कैसे लाऊंगा, उसको प्लीज ये शेयर कर दो ताकि उसका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो। और Board Exam में कोई कॉम्पिटिशन नहीं होता, सबको अच्छे मार्क्स लाने होते हैं, कॉम्पिटिशन जो एंट्रेंस में होता है। तो ये मत सोचो कि मैं इसको भेज दूंगा तो मेरा कॉम्पिटिशन बढ़ जाएगा, कुछ नहीं होगा, ठीक है। चैनल पर मैं और अच्छे अच्छे वीडियो लाने वाला हूँ, मजा आने वाला है, चैनल पर बने रहो। Bye everyone, take care.